सभी को मेरा अभिवादन। आज हम एक नया अध्याय शुरू करने वाले हैं, तांत्रिकी नियंत्रण एवं समन्वय। इसके अंतर्गत आज हम तंत्रिका तंत्र के बारे में जानेंगे। विद्यार्थियों, आज के अध्याय के हमारे अधिगम उद्देश्य हैं तंत्रिका तंत्र के बारे में जानना, तंत्र कोशिकाओं की पहचान करना, मानव में कितने प्रकार के तंत्रिका तंत्र है ये जानना और तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन तंत्रिका तंत्र की संरचना एवं क्रियात्मक इकाई कैसे है इसके बारे में जानेंगे। इसके अलावा इस सत्र के बाद आप अपने स्वरूप के बारे में जानेंगे और अपने अंदर होने वाली सभी तांत्रिक क्रियाओं की, क्रियाकलापों की और उनके महत्व को समझेंगे। ये सत्र आपका अवलोकन और ड्राइंग कौशल को विकसित करने में मदद करेगा और आपको अपने दैनिक जीवन को कक्षा के ज्ञान से संबंधित करने में मदद होगी। विद्यार्थियों, क्या आपको ये जानने की कभी उत्सुकता नहीं हुई कि हम अपने शरीर के अंगों को किस प्रकार नियंत्रित कर सकते हैं? हम अपने हाथ अपनी मर्जी से हिला डुला सकते हैं और हम अपनी मर्जी से चल फिर सकते हैं, पर हम अपनी मर्जी से कभी भी अपने हृदय की गति को नियंत्रित नहीं कर सकते। और क्या पाचन क्रिया भी आपकी मर्जी से होती है? नहीं ना? तो इनको हमारा कौन सा भाग नियंत्रित करता है? चलिए ये जानने की कोशिश करते हैं। जैसा कि तुम जानते हो, मानव शरीर में बहुत से अंग एवं अंग तंत्र पाए जाते हैं, जैसे श्वसन तंत्र, पाचन क्रिया तंत्र, परिसंचरण तंत्र आदि, जो कि स्वतंत्र रूप से कार्य करने में असमर्थ होते हैं। अगर हम स्वस्थ हैं और हमारा शरीर किसी भी प्रकार से कोई बीमारी से नहीं जूझ रहा, तो इसका अर्थ है कि हमारे शरीर में शारीरिक अवस्था स्थापित है। जैव स्थिरता यानी शारीरिक समवस्य अर्थात होम्योस्टेसिस बनने के हेतु इन अंगों के कार्यों में समन्वय अर्थात कोऑर्डिनेशन अत्यधिक आवश्यक है। समन्वयता अर्थात कोऑर्डिनेशन एक ऐसी क्रियाविधि है जिसके द्वारा दो या अधिक अंगों में क्रियाशीलता बढ़ती है व एक दूसरे अंगों के कार्यों में एक दूसरे को मदद मिलती है। उदाहरणतः जब हम शारीरिक व्यायाम करते हैं तो पेशियों के संचालन हेतु ऊर्जा की आवश्यकता भी बढ़ जाती है। ऑक्सीजन की आवश्यकता में भी वृद्धि हो जाती है। ऑक्सीजन की अधिक आपूर्ति के लिए श्वसन दर अर्थात रेस्पिरेशन रेट, हृदय स्पंदन दर अर्थात हार्ट बीट रेट एवं वृक्क वाहिनियों अर्थात ब्लड वेसल्स में रक्त प्रवाह की दर बढ़ जाती है। जब शारीरिक व्यायाम बंद कर देते हैं तो तंत्रिकीय क्रियाएं फुफ्फुस अर्थात लंग्स, हृदय, रुधिर वाहिनियों, वृक्क अर्थात किडनीज व अन्य अंगों के कार्यों में समन्वय अर्थात कोऑर्डिनेशन स्थापित हो जाता है। हमारे शरीर में तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम एवं अंतःस्रावी तंत्र अर्थात एंडोक्राइन सिस्टम सम्मिलित रूप से अन्य अंगों की क्रियाओं में समन्वय करते हैं तथा उन्हें एकीकृत करते हैं, जिससे सभी क्रियाएं एक साथ संचालित होती रहती हैं। तंत्रिकीय तंत्र ऐसे व्यवस्थित जाल तंत्र गठित करता है जो त्वरित समन्वय हेतु बिंदु दर बिंदु जुड़ा रहता है। अंतःस्रावी तंत्र हार्मोन द्वारा रासायनिक समन्वय बनाता है। इतना ही नहीं, शरीर को वातावरण में होने वाले परिवर्तनों की जानकारी व उनके अनुसार प्रतिक्रिया करने के लिए तंत्रिका तंत्र की आवश्यकता होती है। इन सभी प्रकार की जटिल प्रक्रिया की क्रियाएं बहुत ही दिलचस्प होती हैं। तो चलिए अब हम इन दिलचस्प क्रियाओं के बारे में जानें। तो आज हम मनुष्य के तंत्रिकीय तंत्र एवं तंत्रिकीय समन्वय की क्रियाविधि जैसे तंत्रिकीय आवेग का संचरण के जानने का प्रयत्न करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि तंत्रिकीय तंत्र क्या होता है। सभी प्राणियों का तंत्रिकीय तंत्र अति विशिष्ट प्रकार की कोशिकाओं से बनता है, जिन्हें तंत्रिका कोशिका अर्थात न्यूरॉन्स कहते हैं। ये विभिन्न उद्दीपनों यानी कि वेरियस टाइप्स ऑफ स्टिमुलस को पहचान कर ग्रहण करती है तथा इनका संचरण यानी ट्रांसमिट करती है। जब हम मनुष्य के अलावा बाकी जीव जगत के प्राणियों को देखें और उनमें तांत्रिक तंत्र को समझने की कोशिश करें तो हम ये पाएंगे कि निम्न अकशेरुकी प्राणियों में तंत्रिकीय संगठन बहुत ही सरल प्रकार का होता है।
उदाहरणतः हाइड्रा, जो कि एक संघ सिलेंट्रेटा यानी नाइडीरिया से संबंधित है, में ये तांत्रिकीय जाल के रूप में होता है। चपटे कृमियों की बात करें जो प्लेटीहेलमिन्थिस संघ में आता है तो उनका तंत्र थोड़ा सा हाइड्रा से उन्नत होता है। चपटे कृमियों का तांत्रिकीय तंत्र चित्र में लाल रंग से दर्शाया हुआ है। कीटों का तांत्रिका तंत्र अधिक व्यवस्थित होता है। इनका मस्तिष्क अनेक गुच्छिकाओं एवं तंत्रिकीय ऊतकों का बना होता है। अपनी स्क्रीन पर देखिए, इसमें आप कॉकरोच जो कि एक कीट है का तांत्रिकीय तंत्र नारंगी रंग से जो दर्शाया हुआ है देख सकते हो। कॉकरोच में मस्तिष्क होता है और इसके साथ बहुत सारी गुच्छिकाएं अर्थात गैंग्लिया एवं तंत्रिकीय ऊतक अर्थात न्यूरल टिश्यू है और वह किस प्रकार से व्यवस्थित है ये आप देख सकते हो। कशेरुकी प्राणियों में अर्थात वर्टिब्रेट्स में अधिक विकसित तंत्रिकीय तंत्र पाया जाता है। हम यानी मानव भी कशेरुकी प्राणी है। माना जाता है कि मानव का तंत्रिकीय तंत्र सबसे ज़्यादा विकसित है। तंत्रिका तंत्र के तीन मुख्य कार्य होते हैं। पहला, संवेदी संकेतों को ग्रहण करना, मस्तिष्क तक पहुंचाना और मोटर संकेतों के साथ समन्वय करना। हालांकि तंत्रिका कोशिकाएं आकार और स्थान में भिन्न हो सकती हैं, एक दूसरे के साथ उनका संचार उनके कार्य को निर्धारित करता है। ये तंत्र कोशिकाएं पूरे शरीर में तंत्रिका का एक जाल बनाते हैं जो एक दूसरे के साथ मिलकर कार्य करते हैं। तंत्रिका तंत्र की क्रियाएं तीव्र होती हैं। तंत्रिका तंत्र भ्रूण परिवर्तन के दौरान बनने वाला प्रथम तंत्र होता है। तंत्रिका तंत्र का उद्भव एक्टोडर्म से होता है। मानव तंत्रिका तंत्र को हम दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र अर्थात सेंट्रल नर्वस सिस्टम, दूसरा परिधीय तंत्रिका तंत्र अर्थात पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। इसके अलावा स्वायत्त तंत्रिका तंत्र अर्थात ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम भी मौजूद होता है, जिसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की।
केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु सम्मिलित हैं। मस्तिष्क में सूचनाओं का संसाधन एवं नियंत्रण होता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र परिधीय तंत्रिका तंत्र से जुड़ा हुआ होता है। अब हम परिधीय तंत्रिका तंत्र के बारे में जानते हैं। परिधीय तंत्रिका तंत्र में कपालीय व मेरु तंत्रिकाएं पाई जाती हैं। मनुष्य में 12 जोड़ी कपाली तंत्रिका पाई जाती है और 31 जोड़ी मेरु तंत्रिकाएं पाई जाती हैं, जो मेरु रज्जु से निकलती हैं। यहाँ दिए गए चित्र में आप केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और परिधीय तंत्रिका तंत्र को समझ सकते हो। यहाँ केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को लाल रंग से दर्शाया गया है, जिसमें मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु है। परिधीय तंत्रिका तंत्र को नीले रंग से दर्शाया गया है। जैसा कि आप देख रहे हो, परिधीय तंत्रिका तंत्र पूरे शरीर में फैला हुआ है। परिधीय तंत्रिका तंत्र में दो प्रकार की तंत्रिकाएं होती हैं, संवेदी या अभिवाही अर्थात एफरेंट फाइबर्स एवं चालक या प्रेरक या अपवाही अर्थात एफरेंट फाइबर्स। संवेदी या अभिवाही तंत्रिकाएं उद्दीपनों को ऊतकों या अंगों से केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तक पहुंचाती हैं। उसी प्रकार चालक या अभिवाही तंत्रिकाएं नियामक उद्दीपनों को केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से संबंधित परिधीय ऊतक या अंगों तक पहुंचाती है। परिधीय तंत्रिका तंत्र दो भागों में विभाजित होता है, कायिक तंत्रिका तंत्र जिसे हम सोमैटिक न्यूरल सिस्टम कहते हैं तथा स्वायत्त तंत्रिका तंत्र जिसे हम ऑटोनोमस न्यूरल सिस्टम कहते हैं। कायिक तंत्रिका तंत्र उद्दीपनों को केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से शरीर के ऐच्छिक अंगों एवं कंकाल पेशियों तक पहुंचाता है। इसी कायिक तंत्रिका के कारण हम अपने हाथ और पांव अपनी इच्छा से हिला सकते हैं। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र जिसे हम ऑटोनोमस न्यूरल सिस्टम कहते हैं, उद्दीपनों को केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से शरीर के अनैच्छिक अंगों एवं चिकनी पेशियों में पहुंचाता है। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र पुनः दो भागों, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र अर्थात सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम व परानुकंपी तंत्रिका तंत्र अर्थात पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम में वर्गीकृत किया गया है।
अनुकंपी तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क से शरीर पर भय, क्रोध, उत्तेजना आदि तरह का प्रभाव डालता है। ये नियंत्रण अधिकतर शरीर के भीतर एड्रेनालिन नाम का रासायनिक पदार्थ के उत्पन्न होने से होता है। परानुकंपी तंत्रिका तंत्र का कार्य साधारणतः अनुकंपी तंत्रिका तंत्र का उल्टा होता है। उदाहरण के तौर पर अगर अनुकंपी तंत्रिका तंत्र हृदय गति को तेज करता है तो परानुकंपी तंत्रिका तंत्र हृदय गति को धीमे करता है। अंतरंग तंत्रिका तंत्र परिधीय तंत्रिका तंत्र का एक भाग है। इसके अंतर्गत वे सभी तंत्रिकाएं, तंत्रिका तंतु, गुच्छिकाएं एवं जालिकाएं सम्मिलित हैं, जिनके द्वारा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से आवेग अंतरंगों तक तथा अंतरंगों से केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तक संचरित होते हैं। तंत्रिका कोशिका अर्थात न्यूरॉन इन सभी प्रकार के तंत्रिका तंत्रों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। आइए अब हम इस तंत्र कोशिका को देखें कि वे किस प्रकार होती है। न्यूरॉन एक सूक्ष्मदर्शीय संरचना है जो तीन भागों से मिलकर बनती है। इस चित्र में देखिए, ये तीन भाग हैं, कोशिका काय, द्रुमाक्ष व तंत्रिकाक्ष। कोशिका काय में कोशिका द्रव्य व प्रारूपिक कोशिकांग विशेष दानादार अंगक निसल ग्रैन्यूल्स पाए जाते हैं। छोटे तंतु जो कोशिका काय से प्रवर्धित होकर लगातार विभाजित होते हैं तथा जिनमें निसेल ग्रैन्यूल्स भी पाए जाते हैं, दुर्माक्ष कहलाते हैं। ये तंतु उद्दीपनों को कोशिका काय की ओर भेजते हैं। एक तंत्रिका कोशिका में एक तंत्रिकाक्ष निकलता है। इसका दूरस्थ भाग शाखित व प्रत्येक शाखित भाग का अंतिम छोर लड़ीनुमा संरचना सिनेप्टिक नॉब, जिसे सिनेप्टिक पुटिकाएं होती हैं, इनमें रसायन न्यूरोट्रांसमीटर्स पाए जाते हैं। तंत्रिकाक्ष तंत्रिकीय आवेगों को कोशिका काय से दूर सिनेप्स पर अर्थात तंत्रिका कोशिका पेशी संधि पर पहुंचाते हैं।
तंत्रिकाक्ष तथा द्रुमाक्ष की संख्या के आधार पर न्यूरॉन्स को तीन समूहों में बांटते हैं। कुछ न्यूरॉन्स जिनमें एक तंत्रिकाक्ष व दो या अधिक द्रुमाक्ष होते हैं, उन्हें बहुध्रुवीय न्यूरॉन्स यानी मल्टीपोलर न्यूरॉन्स कहते हैं। बहुध्रुवीय न्यूरॉन्स प्रमस्तिष्क वल्कुट अर्थात सेरिब्रल कॉर्टेक्स में पाए जाते हैं। कुछ न्यूरॉन्स में एक तंत्रिकाक्ष एवं एक द्रुमाक्ष होता है, उन्हें द्विध्रुवीय यानी बाइपोलर न्यूरॉन्स कहते हैं। इस तरह के न्यूरॉन्स हमारे दृष्टिपटल अर्थात रेटिना में पाए जाते हैं। एक ध्रुवीय न्यूरॉन्स में एक तंत्रिकाक्ष होता है। तंत्रिकाक्ष दो प्रकार के होते हैं, आच्छदी अर्थात माइलेटेड व आच्छदीहीन अर्थात नॉन माइलिनेटेड। आच्छदी तंत्रिका तंत्र तंतु श्वान कोशिका से ढके रहते हैं, जो तंत्रिकाक्ष के चारों ओर माइलिन आवरण बनाती हैं। माइलिन आवरणों के बीच अंतराल पाए जाते हैं, जिन्हें रेनवियर के नोड कहा जाता है। आच्छदी तंत्रिका तंतु मेरु व कपाल तंत्रिकाओं में पाए जाते हैं। आच्छदीहीन तंत्रिका तंतु भी श्वान कोशिका से घिरे रहते हैं, लेकिन वे एक्सॉन के चारों ओर माइलिन आवरण नहीं बनाते। सामान्यतः स्वायत्त तथा कायिक तंत्रिका तंत्र में मिलते हैं। अब हमने आज जो पढ़ा उसका पुनरावलोकन करें। आज हमने तंत्रिका तंत्र क्या होता है इसके बारे में जाना, मानव में कितनी तरह के तंत्रिका तंत्र हैं ये जाना, और एक तंत्रिका कोशिका जो तंत्रिका तंत्र का निर्माण करती है और उसकी एक क्रियात्मक इकाई है, उसकी संरचना के बारे में जाना। यहाँ अब कुछ प्रश्न हैं जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। प्रेरक एवं संवेदी तंत्रिकाओं के बीच में अंतर बताइए। दूसरा प्रश्न है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र तथा परिधीय तंत्रिका तंत्र में अंतर करें। तीसरा प्रश्न, अपनी कॉपी में एक तंत्रिका तंत्र कोशिका यानी न्यूरॉन का आरेख बनाएं और उसको लेबल करें। इसी के साथ आज मैं आपसे विदा लेती हूँ। फिर मिलेंगे। धन्यवाद।